हलो फ्रेंड वेलकम बैक तो माई चैनल आज मैं आपके लिए फेस्टिबल स्पेसल मिठाईगी रेसिपी लेके आई हूँ जो कि घर के बेसिक समान से बन के तैयार होता है और बनाना इतना असान है कि आप एक बार रेसिपी देख लेंगे न तो बनाने के लिए मजबूर हो जाएंगे तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए बेल पर जाके और को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो यह म जाएं तो उसे और जादा पीस लीजिए और बारिक है तो एक बार मिक्सर चला लीजिए तो यहां पर मेरा जो सूजी है नौर्मल है जो की हल्वा हम बराते है वही वाला सूजी है इसे मैंने एक बार ग्राइंड कर लिया तो यह देखे एक दम पावडर के फॉर्म में आ जाता है नारियल का सूखा बुरादा तो यहां पर मैंने लिया है एक कप आधा कप लिया था मैंने सूजी और एक कप लिया है यहां पर डेजिकेटेट कोकोनट आप जितना डेजिकेटेट कोकोनट ले रहे हैं उतना ही आपको दूद लेना है तो यहां पर मैंने नॉर्मल तेंपरेचर पर दूद दिया है एक कप डेजिकेटेट कोकोनट और एक कप दूद दोनों का मेजर्मेंट सेम रहेगा और इसको हम एक बार ग्राइंड कर लिए और यह हमारा कोकोनट मिल्क बन के तयार हो गया है अब यहां पर गयास और कराई रख देते हैं गयरे तले का बर्तल लीजिए और इसमें मैं ढ़ाई चमच सुद्ध गी डाल दीगे घी मेल्ट ना हो तो भी चलेगा क्योंकि गयास तो यहां पर आउन है तो यहां पर गी को हम मेल्ट करते हैं और यह जो हमने शुजी को क्लर वैसा आपको चेंज ने करना बस थोड़ा सा इसका कच्छा पर निकल जाए इतना आपको इसे चलाना है दो से तीन मिनट चला लिए अब कटोरी में जो भी बचेवे घीते वापस इसमें डाल देते और वापस इसे चलाते लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रखिएगा औ अब इस स्टेज पर यहां पर मैं आदा कोटोरी पीसी वी चीनी आड़ कर रही हूं आप चाहे तो बिना पीसे भी चीनी डाल सकते हैं तो यहां पर चीनी डालने के बाद इसे हम वापस एक से दो मिनट चलाते हैं और जब चला लेंगे तो बीच में आप थोड़ा सा सोजाए तो यह जो हमने डेजिकेटेट कोकोनट और मिल्क को ग्राइंड किया था वो इसमें ट्रांसफर कर देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से चलाते हैं और एक चीज धियार नखिए जो यह मिकसर के जार में बचे हुए है ना कोकोनट और मिल् अब इसे हम कंटिनियस चलाते हैं आपको कराई को छोड़ना नहीं है दीरे-दीरे करके अच्छे से चमच की सहता से इसे मिलाईए आप जब इसे चलाएंगे तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे यह जो है ना डो के फॉर्म में बनने लग गया और कराई यह चोड़ने तो अब इसे हम वापस एक से दो मिनट और चलाएंगे लगवक तीन मिनट अच्छे से मैंने इसे चला लिया थोरा मसल भी लिया चमच की साहता से भी मसल लिया अब देखते हैं कि यह दो हमारा बन के तयार हुआ है कि नहीं तो छोटा सा एक टुकड़ा लीजे और इस तरह पूरा थंड़ा आपको नहीं करना हलका थंड़ा करके रखना है आपको साइद में प्लेट में रखके इसे हलका थंड़ा कर लिया है अब इसे थोरा सा मसल लेते हैं मसल के अच्छे तरह से एक जैसे हम आटा का डो बनाते हैं उस फॉम में से हम एक जगह एक खटा कर लेने अब इसका एक टूकरा लेते हैं, अब आपके पास दो स्योईस है, चाहे तो आप इस तरह से लंबे चंप-चंप के सेप में भी दे सकते हैं और चाहे तो आप इसे पेरे के फ़र्म में भी बना सकते हैं, तो मैं आपको दोनों तरीके का बता रही हूं तो यहां पर देखिए मैंने इसे चम-चम का सेप दिया है लंबा सेप देखे और आप चाहे तो पेरे का सेप भी दे सकते हैं तो मैं बना लिए इसे पेरे के सेप में एक तो मैंने आपको चम-चम के सेप में बना के दिखा दिया दूसरा क्या है यह देखिए इस तरह से मैंन में desiccated coconut लेते हैं और इस तरह से जो हमने पेरे के form में मिठाई बनाया है उसको चारो तरफ से घुमाते वे इसमें अच्छे तरह से रोल कर लेते ताकि इसमें जो है उपर से desiccated coconut चिपक जाए और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है यह देखे कितना अच्छा लग अब एक प्लेट में क्या करेंगे से निकालेंगे और यह पेरे को रखेंगे ऊपर से आप इसे किसी भी तरह से पमखुरी और फिस तरह से बीच में प्रेस कर यहूँ और इस तरह से में ने देखिया पिस्ता रखा ऑठ तोर अगुलाब की पंखुरी कि इतना बड़िया लग रहा है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है किपने कम समान से बन के तैयार है और समान यहां है जो आपके सुखा वाला नाडियल है तो उपर का लेयर हटाईए और मिक्सर के जार में उसे पीस लीजिए, कितना आसान तरीका है, इसी तरह सारे मिठाई में इसमें बना के इस प्लेट में रख लूँगे, तो यह हमारा घर के बेसिक समान से बन के मिठाई तयार है, बहुत आसान तरीक में आपने देखा होगा, जो कि बहुत मेहंगे मिलते हैं, तो घर पे बनाईए, बहुत सस्ता पड़ता है, और बहुत स्वादिस बनता है, तो रेसिपी को जरूर ट्राइ करिए, अपने फैमली मेंबर में ज्यादा से ज्यादा मेरी इस रेसिपी को शेयर करिए, ताकि वो भी इस फेस्टिवल में इस तरह की मिठाई, ट्राइ करें और अपने महमानों के सामने पेश करें, चलिया मिलते हैं फिर इसी तरह नही नही रेसिपी के साथ, थैंक्यू फ्रेंड